हम क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट नंबर टू डिस्कस करते हैं। इस पार्ट नंबर टू में आपके पास लिखा हुआ है four x power three minus four x plus three is divided by is divided by divided by two x minus one. So मैंने आपको बताया कि अगर आपको आसानी से इसको आप इस फॉर्म में कन्वर्ट कर लें कि लिखा हुआ है four x power three minus four x plus three, ये वाली टर्म is divided by, तो ये किससे डिवाइड हो रही है, टू एक्स माइनस वन से। यानी टेक्निकली क्या हो गया, टू एक्स माइनस वन इस टर्म को डिवाइड कर। इससे हमें क्या फायदा हो जाता है, <clears throat> इससे हमें ये देखने में आसानी हो जाती है। ये पार्ट जो है ये आपका डिवाइजर है, this is your divisor, और ये वाला जो पार्ट है आपके पास ये डिवाइडेंड है आपके पास, इसको आप क्या बोलेंगे, ये डिवाइडेंड है। तो आप रिमाइंडर थ्योरम क्या है आपके पास कि जो डिवाइजर है उसको इक्वल टू जीरो लेट करना है। तो डिवाइजर ये पार्ट है आपके पास, तो लेट कर रहे हैं कि ये two x minus one equal to zero. अब यहां से आपने क्या फाइंड करना है, find the value of x। तो यहां से हम x की वैल्यू फाइंड करेंगे, ये उधर वन चला जाएगा, फिर x जो है ये यहां से आके डिवाइड हो जाएगा, तो ये वैल्यू ऑफ x आ गई आपके पास। नेक्स्ट स्टेप क्या है कि आपने वैल्यू पुट करनी है इनटू the dividend, तो ये डिवाइडेंड है आपका। तो स्टेप टू जो है आपके पास, उसमें आपने क्या करना है, ये डिवाइडेंड आपके पास लिखा हुआ है, इसमें पुट करना है आपने वैल्यू ऑफ x जो कि आपके पास वन बाई टू है। तो आप इस पे पुट करें फोर, x की जगह पे आप वन बाई टू लिखेंगे, power three minus four one by two plus three. इसको आप सिंप्लीफाई करें तो फोर, ये वन का क्यूब लेंगे तो वन पावर थ्री मतलब means one multiply by one multiply one, जो कि आपके पास वन होता है, divided by two power three, two multiply by two multiply by two which is eight, minus, अगर आप ये देखें ये टू इसके साथ कैंसिल हो रहा है तो ये टू इंटू वन बन जाएगा आपके पास, और ये प्लस थ्री, फिर ये इसके साथ कैंसिल हो गया, यहाँ पे आपके पास टू आ जाएगा। तो रिजल्ट आपके पास ये बन गया one by two minus two plus three. तो अगर आप इसको सिंप्लीफाई करें तो ये one by two minus plus minus minus करेंगे तो बड़ी टर्म आपके पास प्लस थ्री है, तो इसका रिजल्ट जो बनेगा वो प्लस वन बनेगा। अब आप इसका एल सी एम ले लें, इसके नीचे वन कंसिडर करके इसका एल सी एम ले लें तो ये टू एल सी एम आ जाएगा, तो टू जो है वो टू से डिवाइड होगा वन, वन वन से मल्टीप्लाई होगा वन, प्लस वन जो है टू से डिवाइड होगा टू, तो two multiply by one one two, so two plus one is three divided by two. तो ये आपका रिमाइंडर है For the part number one का पार्ट नंबर टू में थ्री बाई टू, यानी जब ये वाली टर्म जो है टू एक्स माइनस वन जो है इसको डिवाइड करेगी तो रिमाइंडर आपके पास थ्री बाई टू आएगा। नेक्स्ट पार्ट नंबर फाइव हम डिस्कस करते हैं। इसका पार्ट नंबर फाइव में आपके पास क्या लिखा हुआ है, this is part number five, there is part number five, let me write part number five is, क्या लिखा है इसमें, x power three minus three x square, फिर उसके बाद लिखा हुआ है plus four x minus fourteen divided by is is divided by divided by x plus two is divided by x plus two. तो आप भी इसको वैसे ही कंसिडर कर लें, यानी ये वाली जो टर्म है x power three minus three x square plus four x minus fourteen जो है वो डिवाइड हो रही है किसके साथ, x plus two के साथ। तो इसका क्या, इससे आसानी क्या होती है कि आपको अंडरस्टैंडिंग में समझ आ जाती है कि ये पार्ट आपका डिवाइजर है, this is your divisor, और ये पार्ट आपका डिवाइडेंड है, ये पार्ट आपका क्या है, डिवाइडेंड है। अब आपने स्टेप वन क्या करना है, let divisor equal to zero. So let this is your part one कि x plus two इस केस में divisor x plus two equal to zero, तो वैल्यू ऑफ x यहां से फाइंड कर लें which is minus two and find the value of x। Step two में आपने क्या करना है, जो डिवाइडेंड है जो कि इस केस में आपके पास क्या लिखा हुआ है x power three minus three x square plus four x minus fourteen, और इसमें क्या कर दें, put the value of x। So x की वैल्यू हमने क्या फाइंड किया which is minus two. तो जब हम इस पे वैल्यू पुट करेंगे तो ये minus two power three minus three minus two power two plus four minus two minus fourteen. तो माइनस टू पावर थ्री का मतलब क्या है आपके पास, minus two multiply by minus two multiply by minus two. So ये टू टू से मल्टीप्लाई होगा, result is four, minus minus plus हो जाएगा, फिर मल्टीप्लाई भी लिखा हुआ है माइनस टू, तो फोर टू से मल्टीप्लाई होगा एट प्लस माइनस माइनस, तो ये माइनस एट रिजल्ट बन जाएगा। फिर माइनस थ्री और माइनस टू टू टाइम्स, तो यानी ये दोनों की मल्टीप्लीकेशन टू टाइम का मतलब ये है, तो ये which is plus four बनता है, तो मल्टीप्लाई बाई फोर, फिर ये फोर जो है टू के साथ मल्टीप्लाई होगा एट प्लस माइनस माइनस, फिर माइनस फोर्टीन।
तो ये आपके पास minus eight minus four four three the twelve, और ये आपके पास, चलिए इस लाइन में हम ऐसे लिख लेते हैं, नेक्स्ट लाइन में हम इनको ऐड और सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं। अगर हम ये देखें इन दो को ऐड कर लें और इन दो को ऐड कर लें तो ये माइनस माइनस प्लस का अमल होगा। ट्वेल्व में एट ऐड करेंगे तो ट्वेंटी बन जाएगा और माइनस प्लस माइनस होगा आपके पास। फिर माइनस एट माइनस फोर्टीन, तो ये आपके पास एटीन और एट और फोर्टीन को ऐड करें तो ये ट्वेंटी टू बनता है आपके पास। तो ट्वेंटी टू और भरी टर्म माइनस के तो माइनस का लिखेंगे। अब माइनस ट्वेंटी और माइनस ट्वेंटी टू यानी माइनस माइनस प्लस होगा तो माइनस में ऐड ऐड करेंगे, ट्वेंटी में ट्वेंटी टू ऐड करेंगे which becomes forty two और साथ रिजल्ट is minus का। सो, ये आपका क्वेश्चन नंबर वन का पार्ट नंबर फाइव कंप्लीट हो गया है। इस क्वेश्चन नंबर वन में हमने ये सीखा है कि रिमाइंडर थ्योरम की मदद से हम रिमाइंडर कैसे फाइंड करते हैं और मैंने उसमें एक्सप्लेन कर दिया। इसके दो पार्ट जो थे वो मैंने नहीं किए, वो आसान से हैं, आप इनको देख के उनको भी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। अगर स्टिल आपको कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे इस वीडियो की कमेंट में ऐड कर दें, I will explain you. Thank you so much.